जब मैंने इस सोचल मेडिया खोल के देखा ना सच बता हूं मुझे इतनी तेज गुस्सा आया मुझे अक्किकत में ऐसा लगा कि यार उस चेतन में कहा सच में बेहन बेटियों की इस चेतनी है क्या कमेंट ऐसा भी था कि क्या प्रिया सिंग बिग गई है वो सबसे बड़ा द पार्टी जोइन करी कोई भी विपक्स में कोई जाके पार्टी जोइन करी हूं तो आप मुझे बोल भी सकते हो मैं कोई जिम्मेदारी ली हूं तब आप बोल भी सकते हो उसके अलावा मैं बेनिवाल जी के खिलाप खियू सर में जाके परचार करूं तब आप बोल भी सकते किस विय में मुझे बोल रहे हैं, क्या मैंने तुम्मारा कुछ लेके खा लिया? क्या कर दिया मैंने तुम्हारा? यह सोच के मुझे गुस्टा आया था और ये सोच के मैं बोली थी. मैं आज एक, आपको भी बताया था, आज इन चार दिनों में 35 मिलियन लोगों ने मेरी प्रोफाइल रेच किया मैं आपको इस्क्रीन शॉट दे सकती हूं यह जो तुछ लोग है न तुछ लोग सच बता हूं तुछ लोग उनकी इतनी गटिया मान सकता है मैं आपको बता नहीं सकती वह 22 मिनट का वीडियो सुन लो आप क्या आपने हनुम तुछ दिन पहले कनी जी बोलरी थी कि मैला सबस्क्री वेडियो पर यह देखने करने चाहती हों कि बाबी जी आप तो काम करोगी पर यह आपके लोग को काम निक हैं वो तो लोगों क्या आपकर पर पर जब मैंने उन से ये बोला कि जो कनीकाजी जो काम कर रही है वो करने तो अपनी तुछ मान स्थिता बीच माम मतला हो वो अच्छा काम कर रहे है वो लोगों ने वाइरल कूण नहीं तो इसका एक मतलब में बताओं एक तरफ मईला है दूसरी तरफ भी मैला है आज तक आतन कि इंसान को दूसरे के इंसान के पड़ती कहने का कोई हक नहीं है आपने सीधा बोल के कनिका जी पर छापाया ना वह बहुत गलत है अभी आप किसी पार्टी से थोड़ी जुड़ी हुई हो आरल पी छोड़ने के बार मैं किसी भी पार्टी से नहीं जुड़ी हुई यही तो मुझे देखते ही क्यों, फोलो ही क्यों करते हो, कई लोगों ने मुझे अनफोलो कर दिया, तो मैं उनसे हाद जोड के कह रही हूं, अच्छा है मेरी प्रोफाइल से गंद की छट दे, क्योंकि ऐसी ओची मान सिखता वाले लोग मेरी प्रोफाइल में नहीं चाहिए। जूडी हूई, बोडी बिल्डर, जो की बहुत मसूर है और इन दुनों काफी सुर्ख्यों में है, प्रिया सिंग मेगवाल, क्यों उनको ट्रोल किया जारा सोसल मीडिया पर क्या वज़े है, खुद प्रिया से ही जानते हैं, प्रिया चारोतरफ चर्चा है कि RLP से आप जूड किया, क्या हो गया, कनिका के साथ? जूडी हूँ, नहीं मैं थी, और अब तो ट्रोल तो लोग फाल्तू में कर रहे हैं, उसका रीजन है, देखो विशाल जी, ये मेरी खुद की स्वेच्छा है, मैं पार्टी में रहूं, ना रहूं, या मैं कहीं जाओं, या नहीं जाओं, या फिर मैं पार्टी छोड़ दो, ये तो मेरी इच्छा है, और मेरी इच्छा थी, तब तक थी, मेरी इच्छा नहीं है, इसलिए मैं नहीं हूँ, आप इसको एक पर्सनल लोग, अभी ऐसे बोले, ये पर्सनल मेंटर कैसे हुआ, तो मैं उन लोगों को ये बता देना चाह पर्सनल मेंटर इसलिए हुआ, कि कुछ मुझे पर जिम्मेदारिया है, पिछले लोग सुभा चुनाव में परचार नहीं किया था, उस टाइम मेरे फादर आई स्वी में एडमीर थे, फिर कुछ उतार चड़ा हुए जिन्दिगी में, उसके चलते मुझे ऐसे लगा कि नह चलते मेरे अंदर से फील नहीं हो इसलिए मेंने छोड़ दी और सिक्स मन पहले छोड़ दी, मैंने तो तो सोचल मेडिया में तो ऐसे ही नहीं के बाद मैंने मूग कर दिया और मैं सोचल मीडिया में डालती भी नहीं अब जैसी चुनाओ नजदीक आए तो क्या है फोन दिन रात अभी आप देखो मैं ओफीस में हूँ आप ओफीस में आयों मैंने आपको इंट्रू देने के लिए थोड़ा से टाइम निकाड़ा है ओफ परचार के लिए मुझे कॉल ना करें आप मेरी मेडिया पर देखते हो कानी वहां से शुरू होती है और वहां से वह आज तो वह लोगों ने कमेंटी डिलिट कर दिये उस बात को तीन दिन हो गए जब मैंने का अरलपी के समर्थ था कि तुथे बिलकुल वह समर्थ नहीं य तो देखूंगे ना यह अपना जानका रहनी है और मैं सच बता हूं मुझे टाइम नहीं है मैं आज भी सुबह मेरी पोस्ट सोसल मेडिया वाले पोस्ट की ती उसके बाद वह बहुत ज्यादा वाइरल हो तो मुझे कुछ समाज के लोगे कुछ मेरे दोस्त लोगे कुछ मे सुसल मेडिया वाले उन्होंने मेरे को बोला कि मेडम डिपावणी आगे भीच मेरे माप एक बार यह सुसल मेडिया को कर देखो मैं तूम ही देख लो तुम क्यों पैसे ले रहे हूं तो ऐसे बोला नहीं मैडम आप सोसल मिडिया खोलके देखो आप पे उसक्ष्ण वो सबसे बड़ा दाघ, मुझे उस टाइम इतना घुसषा आया कि Cisco कितने में बिकतू यह लिखाता है किया मैं बिक गई नहीं कितने में बिकतू तो में यह कहना चाहती हूं क्या आज तक कितने लोक दे रहें कितनींगे को कहीं लिए ए तुम कितने में बिक गई सबसे बड़ी बात है और सभी गते तिर को इतना गुस्सा क्यूं है अरे गुस्सा नहीं आएगा क्या आप बताओ आप गुस्सा नहीं आएगा ना मैं मैंने पार्टी जोइन करी कोई भी विपक्स में कोई जाके पार्टी जोइन करी हूं तो आप मुझे बोल भी सकते हो मैं में बेनिवाल झी के खिलाप खियू शर में जाके परचार करूं तब आप बोल भी सकते हों कि स्वेजल क्या कर दिया मैंने तुम्हारा यह सोच के मुझे गुस्स आया था और यह सोच के मैं बोली थी मैं आज एक आप आपको भी बताया था आज इन चार दिनों में 35 55,000,000 लोगों ने मेरी प्रोफाइल रिच किया मैं आपको इस्क्रीश рек दे सकती हूं कि कोई जान बूज कर ओर प्लानिंग के तेरे कर रहा है मैं इतने दिनी राजनिती में रही हूं मैं लोगों की मान सिकता नहीं समझ सकती कोई जान बूज के कर रहा है तो करी रहा होगा और कोई नहीं कर रहा है दूसरी पार्टी से कर रहा है तो भी कर रहा होगा मैं एक चीज कहना चाहते हूं राजनिती करो ना खुद के बलबूत बाई साब को पहले ही पता था छे मैने पहले सच बताऊं जब उन्होंने मेरे को लोकसभा में बोला था ना तब मैंने ऐसे को दिया कि मैं पार्टी के लिए टाइम नहीं निकाल पारी हूं क्योंकि मेरे फादर भीमार है उसके बाद जब यह जीत के आये थे चुनाओ तब मे मैं पार्टी के कई कारे करता है जिनसे मेरी आज भी बात होती है उन्होंने कुछ खाए यह जो तुछ लोग है ना तुछ लोग सच बताऊं तुछ लोग उनकी इतनी गटिया मान सकता है मैं आपको बता नहीं सकती वह बाईस मिनट का वीडियो सुन लो आप क्या आपने हन कुछ दिन पहले कंई जी बोल रही थी कि महला सकती करणक पर काम करेंगी तो मैं, कनी जी अगर मेरा लाइव देखरी है तो मैं करने चाहते हूं कि आप तो काम करोगी पर उनके लोग तुछ लोग काम नहीं कहने देंगे वह तो लोगों ने काट के उसको वाईरिल कर दी कर दूसरी तरफ भी मुहीं आज तक आपने देखहां किसी मैला के लिए किकिसी वह नेतायकी जांड़ बोलाओ पार्टी अलग चीजे में इंसान इसलिए आप किसी इंसानको दूसरी इंसान के प्रथि कहनेया कोई कर दो आपने सीधा बोल के कनिका जी पर चापाई ना वह बहुत गलत है अभी आप किसी पार्टी से थोड़ी जूड़ी हूए और एलपी छोड़ने के बार मैं किसी भी पार्टी से नहीं जूड़ी हूई यही तो दुख है कि मैंने किया क्या है क्यों मुझे गाड़ी निका अच्छा है मेरी प्रोफाइल से गंद की छटने क्योंकि ऐसी ओछी मान सिखता वाले लोग मेरी प्रोफाइल में नहीं चाहिए मुझा आप नहीं मानते कि आपके फ्रोफाइल में आरल पी से जुड़ने के बाद फैलन फोलाइंग और बड़ी आपकी प्रोफाइल में और ज़्यादा बड़ोतरी हुई है सच बतारेय। जबसे मैंने लिखहे न ये मैं खिलाव बोली हूं तबसे मेरी और बड़ोतरी हुई है इन लोगों से बदलो तुमारे घर में भी बेन बेटी है विदान सभा उपचुनाव के टाइम प्रिया सिंग हनुमान बेनिवाल से कंदे से कंदम लाते हुए रत पर प्रचार करते हुए खूब दिखे थी लेकिन हर कोई चाहर है क्या ये नजारा वापस विदान सभा उपचुनाव शिट पर देखने को मिलेगा या नहीं ऐसी मान सिख्ता मैं तो कभी नहीं मिलेगा चाहे कोई भी पार्टी हो चाहे बीजेप हो चाहे कॉंग्रेस हो चाहे आर यलपी हो अगर महिलाओं के लिए आपके समुदाय के वोट काफी है और वो निनाइक भूमिका में हर बार रहते हैं या चाए बीजेपी की तरफ जाओ चाए कोंग्रेस की तरफ जाओ चाए आरलपी की तरफ जाओ आपको नहीं लगता कि आपकी भूमिका वहां पर एम हो सकती थी महिला का सम्मान सबसे बड़ा है उस हर पद से बड़ा है अगर महिला का सम्मान नहीं है तो कोई पार्टी माहिने नहीं रखती कोई पद माहिने नहीं रखता कोई चीज माहिने नहीं रखती वो कुर्सी किस काम की जो महिला की लिए खिसका लिए जाती है और उसको गिरा के ख प्रिया जी कहा हो अनौसमेंट हो रही है मैं जोत पूर हूं मैं लालची होती तो मैं उस टाइम बीजेपी में नहीं होती और उसके बाद में अनमान बेनिवाल जी का समर्थन किया था आपको पता हो तो तो फिर यह कैसे सोच सकते हैं ऐसा कैसे हो गया कि आपका नाम दे दिय आपको तोarl कर दोगें का अब सबस्क्राइब आप अच्छे बुरे लोगों दोनों से मिलना होता है तो क्या अच्छे और बुरे लोगों में आपके मैला का सम्मान खोदेते हो गलत है गलत है ना तो क्यों मेरे को गाड़ी थी आप बताओ मुझे मैंने आज तक कभी गुसे में नहीं बोला आपने मेरा मिसा सयम ही देखा रिक्वेस्ट ही देखी है तो को गुस्सा जादा आता है कि एव त्षेमष भी सालों में सिरी ह्ट कि उठा के पूछ आप आप आरेलपी में किसको जानते हो सच बताओं वो केते सुप्रीमों को जानते हैं नाराइन जी को जानते हैं और किसी नहीं जानते हैं तो मुझे मुझे जानते हैं तो मेरे नाम के पीछे जानते हैं पार्टी के पीछे जानते हैं आप बताओं इतने लोगों ने पार्टी ज सबसे पहले हाइलाइट हो रहा था जब आप सब मुझसे मिलना चाह रहे थे प्रियाज इंट्रिवी दो मैं का मैं हो इनी सरकार क्यों मिना फालतू तो आप यह बता हो क्या मेरे उसके पीछा हाइलेट हो रही थी कि मैं आरलपी मौ वो यह सोचते हैं कि यह महिला खिलाडी कि तरफ गई महिलाओं का सम्मान होगा मैं वहीं बैठूंगी हर इंसान चोटे से लेके बड़े इंसान का सम्मान होगा मैं वहीं बैठूंगी अगर हर इंसान का सम्मान नहीं होगा तो मैं पैसों की ना भूकी हूँ ना मैं किसी सम्मान की भूकी हूँ इसलिए मैं बोल रही हूं आपको कि लोग ऐसे सोचते महिला हूं कमजोर नहीं और आप मैं आपको खुल के आज एक बात बता हूं सितंबर 2022 सच बताऊं एक पुलिस वाले को इतना दोया था मैंने वर्दी में मैं आपको बता नहीं सकती जब तो मुझे कोई जानता नहीं था इसलिए दोया था कि उसने मुझे आपको मैं वर्ड यूज नहीं गाली देती मुझे उठा के थाने में ले गए पबलीक इखटी होगी उस जगह है कि गलती माफी मांगो किस बात की माफी मांगो क्या आपने इसको मारा वर्दी पाए मैं तो हूं गलत आप इसको सही कर दो क्या प्रिया सिंग का यही बेबाकी के वज़े से आरेलपी के कई नेताओं को दिक्कत होती थी देखो कई लोगों को तो सच बताऊं कोई भी फिल्ड चुनलो इसलिए होता है कि भाई सबसे पहले इंपोर्टेंट इसको मिलेगी क्यों थोड़ा सा नाम हो जाता है थोड़ा सा फेम हो जाता है न और थोड़ा हाइलाइट रहते हैं तो हर लोगों को दिक्कत होती है और प्रिया सिंग ने कोई पदी तो नहीं लिया था बिना पद से ही पार्टी जो उनकी थी वो तो आप सब कोई पता है मेरे कोई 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 कौन सा पद लिया फिरकायक अडर किसको मुझे तो कोई डर नहीं पार्टी के नताओ अब होगा अडर उनको मुझे तो कोई डर नहीं यहां आदमी का सम्मान नहीं वहां नहीं बैठना जहां गरीबों की नहीं सुनेगा वहां नहीं बैठना आज खुस हूँ, कम सिकम सच बोल के चार लोग मुझे बात करेंगे मुझे जूटी बीड नहीं चाहिए सच लोग चाहिए प्रियसिंग के पास आज यदी हनुमान में विन्यलॉफ फोन आता है और कनिका बैलीवाल के समरतन में क्या वोट मांगोगी आपके उसर में जाकर नहीं बिल्कुल नहीं नहीं मैं जब बोल दिया एक बार छोड़ दी मतलब छोड़ दे आप तो हनुमान बेनिवाल को भाई साब कहते हो बड़े रिष्टे अलग बात है राजनीति अलग चीज़े अगर रिष्टे और राजनीति दोनों मिक्स करोगे तो गिरोगे नागोर के किसी दिगज नेता का फोन तो नहीं आया आपके बात अब देखो ये सारी चीज़े क्यों बूझ रहे हो आपको भी पता है एक पक्स कमजोर होता है तो दूसरा इस्ट्रोंग होता है ये तो मेरे पहन है और मैं कल भी मैं एक इ नहीं वो कदब तो धीर धीर ही चलेंगी ना आप समझोर में क्या करी हूं आज मैं यहां खड़ी हूं मुझसे मुझसे बहुत लोगों को उमीद है और सच बताओं मैं तो वियाकुमारी जी साथ भी दिखी हूं वसुंद्रा जी साथ भी दिखी हूं गेलोजी के साथ भी सब्सक्राइक हैं मेरेस मेरी प्रोफाइल में कितने नेता हैं और कहीं-कहीं लोगों को यह लगता हैं बहुत फोन आते मैडम करौदो मैडम करा दो इसकुल एक्ष लिए तो मैं तो जंडा तो नहीं उठाऊंगे आप समझ गए और मुझे किस लाइक कोई मिलता है मैं लोगों की सेवा कर पारी हूँ तो मेरे लिए कोई पार्टी माइनने नहीं रहा थी बहुत बहुत सुकरिया प्रिया सिंग बैबाक बयान बाजी के लिए मसूर भी है बोडी बिल्डिंग के साथ साथ और हाली में इनके वीडियो सोसल मेडिया पर वारल हो रहा है इनको ट्रोल किया जा रहा है वो इसलिए क्योंकि इन्होंने RLP पार्टी छोड़ दी और कुछ RLP कही तता खतित जो नेता कहे जा रहा है वो इनको ट्रोल कर रहा है इनके वीडियो को ट्रोल कर रहा है कि क्या वो क होगी वो बहुत से में उसके बारे में सोचेगी केमरा स्योगी मनोच के साथ विशाल सर्मा जापूर राजस्तान